Welcome the students of BSc Agriculture part second. Today we will discuss about the genetic engineering. Genetic engineering या जीन अभियांत्रिकी दो शब्द हैं, जीन और अभियांत्रिकी का मतलब टेक्निक, किस तरह से अपन जीन की को टेक्निकल रूप से अपन इंट्रोड्यूस करते हैं, that is genetic engineering. तो एनिमल साइंस में, लाइव स्टॉक में जेनेटिक इंजीनियरिंग का अलग से महत्व है। तो मतलब हम क्या करते हैं, ऐसे किसी भी एनिमल के पहले जीनोम का स्टडी किया जाता है और जीनोम का स्टडी करने के बाद अपन ये देखते हैं कि कौन से जीन फ़ायदेमंद हैं, नुकसानदायक हैं। जो नुकसानदायक जीन हैं उनको डिस्कार्ड करने की कोशिश करते हैं टेक्निकल रूप से, और फ़ायदेमंद जीन हैं उन फ़ायदेमंद जीन को हम एनिमल में इंट्रोड्यूस करते हैं या प्रवेश कराते हैं। इंट्रोड्यूस करने का टेक्निक जो है वो इंजीनियरिंग की टेक्नोलॉजी है, जिसमें डीएनए की स्टडी करके डबल स्ट्रैंड डीएनए होता है उसको ब्रेक करके वहाँ पर उस जीन को अपन इंट्रोड्यूस कराते हैं। That is a different matter. लेकिन अपने जो सिंपल भाषा में अपने समझ सकते हैं कि जेनेटिक इंजीनियरिंग का रोल यह है कि एनिमल्स के ऐसे ट्रेट्स या ऐसे गुण जो फायदेमंद गुण होते हैं, उन फायदेमंद गुणों को गुणों के लिए रिस्पॉन्सिबल जीन को सर्च करना, उनका पता लगाना और उन जीन को ऐसे एनिमल में इंट्रोड्यूस करना जो पहले से अच्छे गुण रखता हो। जैसे कि मिल्क प्रोडक्शन है, मिल्क प्रोडक्शन के लिए कई सारे जीन रिस्पॉन्सिबल होते हैं। क्वांटिटी जीन, मिल्क प्रोडक्शन है या वूल प्रोडक्शन है, एग प्रोडक्शन है, मीट प्रोडक्शन है, इन ये जो फायदेमंद ट्रेट्स है, गुण हैं, उन गुणों के लिए रिस्पॉन्सिबल जीन का पता लगाना, उनकी स्टडी करना और स्टडी करके उन जीन को सेग्रीगेट कर, करके अलग करके उन जीन को दूसरे एनिमल में इंट्रोड्यूस करना, that is the genetic engineering. अब वो इंजीनियरिंग इसलिए आया कि वो उसमें किस तरह से जीन के, के बारे में पूरा जीनोम का स्टडी किया जाता है, फिर उन जीन को पता करके उन जीन को दूसरे एनिमल में टेक्निक रूप से, टेक्निकल रूप से इंट्रोड्यूस करा जाता है, तो वो जेनेटिक इंजीनियरिंग कहलाती है। तो इसलिए अपन जेनेटिक इंजीनियरिंग का लाइव स्टॉक में इसलिए महत्वपूर्ण रोल है कि जो ऐसे जीन जो फायदेमंद होते हैं उन फायदेमंद जीन को पहले पता करके उस, उस फायदेमंद जीन को पॉपुलेशन के अंदर या किसी भी स्टॉक के अंदर इंट्रोड्यूस करते हैं। तो इससे फ़ायदा ये होगा फार्मर को अच्छे गुण वाले एनिमल्स मिलेंगे, वूल प्रोडक्शन बढ़ेगा, दूध का उत्पादन बढ़ेगा। और कई बार कई जो जीन होते हैं जो बीमारी वाले होते हैं, उन बीमारी वाले जीन्स को डिस्कार्ड कर देते हैं, बाहर निकाल देते हैं। जैसे डिजीज रेजिस्टेंट कोई जीन है तो जैसे साधारण भाषा में जैसे डायबिटिक अपने एनिमल्स ह्यूमन बीइंग में, जहाँ आदमी में जैसे डायबिटीज़ के लिए कोई रिस्पॉन्सिबल जीन है तो उसको पता लगा लेते हैं, तो पता लगा कि उस जीन को निकाल दिया है ना, और जो डायबिटीज़ के लिए को रेजिस्टेंट करने वाला जीन है, या यूँ कह सकते हैं कि अपन जो है इंसुलिन जो सीक्रेट करते करने के लिए जो रिस्पॉन्सिबल जीन है उस जीन को इंट्रोड्यूस करना। इसी तरह से एनिमल साइंस में भी अपन ऐसे एनिमल जो कि फर्टिलिटी लो है या फर्टिलिटी के लिए, रिप्रोडक्शन के लिए या मिल्क प्रोडक्शन के लिए, ऐसे जीन का जो फ़ायदेमंद है उनको पता करके, उनकी स्टडी करके और उन जीन को अपन इंट्रोड्यूस करते हैं, जिससे कि जेनेटिक इंजीनियरिंग से एनिमल साइंस को फ़ायदा मिल सके। That is a genetic engineering कहलाती है। और जेनेटिक इंजीनियरिंग का हमारे लाइव स्टॉक में काफ़ी महत्वपूर्ण इसलिए योगदान है कि हम अपने इस पॉपुलेशन को, हमारे एनिमल्स को हम फ़ायदे की तरफ ले जा सकते हैं। फार्मर को भी फ़ायदा होगा।